रणवीर सिंग अपनी आने वाली फिल्म को लेकर खूब सुर्खियों में है। एक ट्रेस ने भी चौंक आया, पहचान नहीं पाएंगे। वहीं बता दें कि सारा इस फिल्म के लिए पहली 24 नहीं थी। सिंबा के लिए मेकर्स को जाहनवी सबसे ज़्यादा पसंद थी। उन्हें इस फिल्म के लिए लगभग फाइनल ही कर लिया गया था कि जाहनवी की एक गलती से उनके हाथ से ये बड़ी फिल्म निकल गई। रिपोर्ट्स की मानें तो सिंबा की स्किट्च जाहनवी और सारा दोनों को सुनाई गई थी लेकिन रोहित की पहली पसंद जाहनवी ही थी। फिल्म हाथ से निकलने की वज़य है जाहनवी का अनप्रोफेशनल रवेया। दरसल जाहनवी ने मीडिया में पहले ही ये खवर लीक कर दी कि उन्हें सिंबा के लिए लिया जा रहा है। वे यहां तक कहती दिखी कि वे रनवीर सिंग जैसे बड़े स्टार के साथ काम करने को ले कर नर्वस हैं। रोहिद को जाहनवी का अनप्रोफेशनल रवेया पसंद नहीं आया और उन्होंने जाहनवी को फिल्म से बाहर का रास्ता दिखा दिया और उनकी जगे इस प्रोजेक्ट में सारा की इंट्री हो गई। वहीं ये फिल्म नहीं मिलने पर जाहनवी मायूस तो जरूर होंगी लेकिन ये फिल्म सारा के लिए जाहनवी से ज़्यादा जरूरी थी क्योंकि उनकी पहली फिल्म बीच में ही लटक गई है बहरहाल यहां जाने क्यों सिंबा बन सकती हैं 2018 की सुपर हिट फिल्म रोहित शेटी स्पेशल रोहित शेटी उन निर्देशकों में हैं जिनकी अपनी अलग ही फैंट फॉलोइंग है इनका नाम किसी से फिल्म से जुरता है कि लोगों की बेसबरी खुद बखुद बढ़ जाती है पदमावत के बाद रनवीर सिंबा में बिल्कुल अलग अंदाज में नजर आने वाले हैं पुलिस के किरदार में धमदार एक्शन करते हुए रनवीर को देखना दिल्चस्ट होगा सेफ अली खान की बेटी सारा अली खान इस साल बलेवुड में डेब्यू करने वाली है कोई शक नहीं कि रनवीर के साथ इनकी डेब्यू धमाकेदार रहेगी यह एक हार्ड कोर एक्शन फिल्म होगी पुलिस वाले रनवीर एकदम दबंग अंदाज में एक्शन करते देखेंगे फिल्म में रनवीर सिंगे एक पुलिस वाले का किरदार निभा रहे हैं उनके किरदार का नाम है संगराम भले राव पहले यह फिल्म शारोख खान की फिल्म के क्लेश हो रही थी लेकिन फिर रोहित शेटी ने इसे एक हफ्ते पोस्ट पोन कर दिया फिल्म 28 दिसंबर को रिलीज होगी नियू यर का मका और रोहित शेटी की फिल्म जाहिर है तवरतोड कमाई फाइनल है यह फिल्म साउथ की सुपर हिट फिल्म टेम पर की रिमेक है इस तेलगू फिल्म को दशकों ने खूब पसंद किया था सिम्बा करण जोहर की दर्मा प्रडक्शन बैनर तले बन रही है जाहिर है फिल्म का प्रमोशन जम कर किया जाएगा